इस वीडियो में हम लोग देखेंगे दिल्ली सल्तनत का प्रशासन। चलिए प्रशासन व्यवस्था कैसा है वो देखते हैं। गुलाम वंश के सुल्तानों ने 1206 से 1290 तक शासन किया। गुलाम वंश वाले कब से कब तक किए थे? 1206 से 1290। खिलजी वंश ने 1290 से 1320, इस सब के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं कि गुलाम था 1206 से 1290, खिलजी ने किया 1290 से 1320, और सबसे लॉन्गेस्ट पीरियड तक किसने किया था? तुगलक ने किया था। तुगलक के शासकों ने 1320 से 1412 ईस्वी तक शासन किया। सैयद वंश ने 1414 से चौदह सौ इक्यावन शासन किया है। लोदी वंश के शासकों ने चौदह सौ इक्यावन से 1526, और उसके बाद बाबर का आक्रमण होता है, फिर बाबर अपना मुगल साम्राज्य का स्थापना कर देता है। इसमें तुगलक वंश का शासन सबसे दीर्घकालिक था, तुगलक वंश का सबसे ज़्यादा समय के लिए था। सल्तनत काल के अधिकांश अमीर एवं सुल्तान तुर्क वर्ग के थे। लगभग जो थे ना सल्तनत काल के, ये कौन से थे? तुर्क वर्ग के थे। एक कुछ अमीर एवं सुल्तान तुर्क वर्ग के थे। सुल्तान केंद्रीय शासन का प्रधान था, सुल्तान ही प्रधान था इस समय में। आपने देखा होगा कि सारा काम तो वही करवा रहा है, जैसे एफ एस टी का देखा था, कुतुबुद्दीन ऐबक का देखा, बलबन इल्तुतमिश, है ना। इसी तरह सल्तनत काल में प्रायः सभी प्रभावशाली पदों पर नियुक्त व्यक्तियों को अमीर की संज्ञा दी जाती थी। अब अमीर जो है ना, ये कौन कौन है? जैसे बड़े बड़े पोस्ट पे जो दिया हुआ है ना पद, तो ये प्रभावशाली पदों पर नियुक्ति जिन व्यक्तियों का होता था उस सबको अमीर कहते थे। इन अमीरों का प्रभाव उस समय अधिक होता था जब सुल्तान अयोग्य और निर्बल अथवा अल्प वयस्क होता था। प्रशासनिक विभाग प्रशासनिक विभाग एवं इसे प्रारंभ करने वाले शासक निम्न हैं। जैसे मुस्तक राज हमने देखा था, दीवाने मुस्तक राज, ये राजस्व विभाग है और किसने स्टार्ट किया? अलाउद्दीन खिलजी ने। दी, दीवाने मुस्तक राज हम जब अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ रहे थे तो फिर देखे थे कि ये राजस्व विभाग है। दीवाने रियासत, दीवाने रियासत क्या है? बाजार नियंत्रण विभाग है, इस ये भी अलाउद्दीन खिलजी का है। दीवाने मुस्तक राज राजस्व विभाग, दीवाने रियासत ये बाजार नियंत्रण का है। दीवाने अमीर को ही, दीवाने अमीर को ही जो है मोहम्मद बिन तुगलक का है, ये एक कृषि विभाग है। दीवाने अमीर को ही कृषि विभाग मोहम्मद बिन तुगलक का है। दीवाने खैरात ये एक दान विभाग है, दीवाने खैरात फिरोज तुगलक का। दीवाने बंदगान, दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक का है।
अब विभाग एवं उनकी कार्य विधियाँ क्या क्या है। दीवाने अर्ज, ये सैन्य विभाग है, सैन्य विभाग से संबंधित है अर्ज। दीवाने रिसा रिसालत, दीवाने रिसालत क्या है? धार्मिक मुद्दों से संबंधित विदेशी मामलों की देखरेख से संबंधित, या तो धार्मिक मुद्दों का देखरेख करेगा या विदेशी मामलों को देखरेख करेगा, ये क्या हो जाएगा? दीवाने रिसालत। दीवाने इंसा, दीवाने इंसा सरकारी पत्र व्यवहार से संबंधित, जो एक्सचेंज करते हैं ना, यहाँ का पत्र वहाँ, वहाँ का पत्र, तो वो है दीवाने इंसा। दीवाने विजारत, दीवाने विजारत क्या है? वित्तीय मामलों से संबंधित राजस्व विभाग, वित्तीय मामलों से संबंधित राजस्व विभाग। विजारत एक ऐसी संस्था थी जिसे इस्लामी संविधान में मान्यता दी गई थी। जिन गैर अरबी संस्थाओं को अंतर्मुक्त किया गया तथा मुस्लिम सम्राटों के अधीन मंत्री परिषद के लिए जो नाम व्यवहार में लाए गए थे उन्हें विजारत की संज्ञा दी गई थी। विजारत को एक संस्था के रूप में अपनाने की प्रेरणा अब्बासी अब्बासी खलीफाओं ने फारस से ली थी। फारस का मतलब उस समय का ईरान, अभी का ईरान, उस समय का फारस। महमूद गजनवी के राज्य काल में अब्बास फजल बिन अहमद प्रथम वजीर हुए, जो शासन व्यवस्था चलाने में निपुण थे। राज्य का प्रधानमंत्री उस समय, अभी जो प्रधानमंत्री हैं वो वजीर होते थे, कहलाता था। प्रधानमंत्री कौन कहलाता था? वजीर। वजीर मुख्यतः राजस्व विभाग यानी दीवाने विजारत का प्रधान होता था। इस दृष्टि से वह लगान, कर व्यवस्था, दान तथा सैनिक व्यय आदि सभी की देखभाल करता था। तुगलक काल मुस्लिम भारतीय विजारत का स्वर्ण काल था। भारतीय विजारत का स्वर्ण काल था कब? तुगलक काल का मुस्लिम भारतीय, ठीक है। फिरोज तुगलक के समय वजीर का पद अपने चरमों चरमोत्कर्ष पर था, सबसे टॉप लेवल पे था। जब फिरोज शाह तुगलक जिस समय शासन में था तो वजीर यानी प्रधानमंत्री का पोस्ट सबसे टॉप पे था। दशमलव प्रणाली के आधार पर सेना का संगठन और पदों का विभाजन किया जाता था। दशम दशमलव प्रणाली पे क्या किया जाता था कि आपको सेना का संगठन और उसके पदों का विभाजन किया जाता था। घुड़सवारों की टुकड़ी का प्रधान सरे खेल यानी सरखेल कहलाता था। घुड़सवारी जो जो सैनिक घुड़सवारी का होता था प्रधान, उसको सरे खेल या सरखेल कहते थे। दस सरे खेल के ऊपर एक सिपा सलार, दस सिपा सलार के ऊपर एक अमीर, दस अमीरों के ऊपर एक मलिक और दस मलिकों के ऊपर एक खान होता था। सुल्तान सेना का मुख्य सेनापति होता था। फिरोज तुगलक ने कुरान के नियमों को दृष्टि में रखकर निर्धारण किया।
उसने कुरान में अनुमोदित चार कर लगाने की अनुमति दी, खराज, जजिया, खुम्स, जकात। कौन कौन सा कर है यहाँ पे? खराज, जजिया, खुम्स, जकात। खुम्स लूट का धन था। खुम्स यानी कि आप लूट करके लाए वो वाला धन है जो युद्ध में शत्रु राज्य की जनता से लूट में प्राप्त होता था। इस लूट का चार बटा पाँच भाग सैनिक में बांट दिया जाता था और शेष एक बटा पाँच भाग राजकोष में जमा होता था। किंतु अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक ने चार बटा पाँच भाग राजकोष में रखा और एक बटा पाँच भाग सैनिक में बांटा। ये बिल्कुल उल्टा। सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजाने से कोई हिस्सा नहीं लिया। सल्तनत काल में शासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी। सल्तनत काल में सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? ग्राम थी, जो स्वशासन तथा पैतृक अधिकारियों की व्यवस्था के अंतर्गत थी। ग्राम स्तर पर चौधरी भू राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी था। सल्तनत कालीन दो प्रमुख मुद्राएं हैं, जित्तल एवं टका। सल्तन सल्तनत काल में जित्तल और टका चलता था। इल्तुतमिश पहला तुर्क शासक था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। इल्तुतमिश ने क्या चलवाया था? शुद्ध अरबी सिक्के। उसी ने दो प्रमुख सिक्के अर्थात चांदी का टका और तांबे का जित्तल प्रचलित किया था। किसने करवाया है? इल्तुतमिश ने। टका एवं जित्तल का अनुपात one is to forty eight यानी एक रेशियो अड़तालीस का था। अलाउद्दीन मसूद शाह बारह सौ बयालीस से छियालीस के सिक्के पर सर्वप्रथम बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम अंकित हुआ था। बगदाद के अंतिम खलीफा अल मुस्तसीम थे। अंतिम कौन थे? सर्वप्रथम बगदाद के अंतिम खिलाफा का नाम लिखाया था और अंतिम खलीफा का नाम था अल मुस्तसीम। यह बारह सौ बयालीस से अंठावन तक खलीफा रहे। इल्तुतमिश के सिक्के पर खलीफा अल मुस्तनसीर का नाम उल्लेखनीय था, जो 1226 से बयालीस ईस्वी तक खलीफा रहे। हदीस एक इस्लामिक कानून है, जबकि जवाबित राज्य कानून से संबंधित है।